Hello everyone, welcome back to my channel आज मैं आप लोगों के लिए बहुत ही आसान से किचन के टिप्स और ट्रिक्स की वीडियो लेकर आई हूँ अगर आपको कोई से भी टिप्स और ट्रिक्स पसंद आते हैं तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजिएगा चैनल को सब्स्क्राइब कीजिएगा ऐसे किचन टिप्स हैं जो किचन में आपके काम को बहुत ही आसान बना देंगे तो चली without any further ado वीडियो शुरू करते हैं तो आज की मेरी सब्सी पहली टिप है बरतनों को लेकर जब भी हम खाना वाना खाते हैं सिंक में काफी बरतन जमा हो जाते हैं हम हार तरह के बरतनों को सिंक में डाल देते हैं चाहिए वह काच के हो क्रॉकरी के हो स्टील के हो या कोई से भी हो ठीक है तो इससे क्या होता है जब हम बरतनों को वाश करते हैं थोड़ी बहुत उठापटक हो जाती है जिसे जो हमारे कांच के बरतन होते हैं, वो काफी डैमेज हो जाते हैं, उनकी डंडियां टूट जाती हैं, या कप टूट जाते हैं, ग्लासिस बगरा टूट जाते हैं, तो उसके लिए आप क्या कर सकते हैं, आप इस तरह के एक बास्केट ले सकते हैं, और बास्केट को अप जब बरतन वाश करेंगे न तो आपके काँच के बरतन टूटने से बचे रहेंगे और मतलब काफी हैसल हो जाता है किचन में बहुत जादा कि बरतन की लिगे तो बरतन दूटने में दिक्कत आ रही है इसे आपके यह प्राब्लम भी वुजाए कि तो जो भी गंदे बरतन जब आपके कांच के बरतन धुल जाए तो इस टोकरी को भी आप वाश करके रख दीजिए और जताकी दुबारा यूज में ले सकें बढ़ते हैं अगर बहुत बन जाती है तो अगर घर पर ब्रेट कर नहीं है तो बहुत ही तरीके से अपना चली को एज़ अ-ब्रेट कर सकते हैं बहुत ही असानी से आप इसको mixi में पीस्क लीजिए और पीस्क केस का powder बना लीजिए और जब भी आपको bread crumbs की जरूरत हो ना ये bread crumbs से भी अच्छा crunch देते हैं और बहुत ही असानी से यूज में आ जाते हैं और बहुत लंबे time तक चलते हैं आप इनको airtight container में करके फ्रिज में रख दीजिए तो ये बहुत ही आसानी से यूज हो जाते हैं और ब्रेट क्रम्स क्या होता है कई बर हम जैसे ताजे बना के रख देते हैं ताजे ब्रेट के तो उनमें भी फंगस लग जाती है वो खराब हो जाते हैं तो इस तरीके से आप अजय हुतं ही छिख भी ब्रेट क्रम्स ने यहां जहाएं तो इसको आप इनको यूज कर सकते हैं बहुत ही अच्छा बहुत ही क्रंच ही आप जो भी आप फ्राय करने वाली चीजे बना रहे हैं तो इस तरीके से ब्रेट की जगा पे इनको य्जू कर सकते हैं, बहुत ही असान सा टिप है, तो ये टिप आपको कैसा मुझे जरूर बताएं, बढ़ते हैं लेक्स टिपory लेकर दोकरी को कि या कि इक बास्किट लेकर और आप उसमें और यह बहुत ही इजी तरीका है गाइज मैं यही तरीका फॉलो करती हूं क्योंकि मुझे सुभा ना फिर बिल्कुल भी मुझे हैक्टिक रूटीन नहीं लगता अपना उठने के बाद के डबों को ढूड़ने हैं डबे ढूड़ने हैं हलाकि सब एक जिगा धोके रखे रहते हैं पर फिर भी कई बर होता है ना कि डखकन जो है वो मिस हो जाते हैं जादा तर तो इस तरह से मैं एक टोकरी में ना इन सभी डबों को डखकन के साथ रख देती हूं ताकि सुभा सुभा मुझे बिल्कुल भी भागा दोड़ी ना मच पापड को लेकर अक्सरम घरों में पापड लेकर आते हैं और जिने हम खोल के यूज कर लेते हैं दो कई बर क्या होता है यूज तो करते हैं पापड भी खाते हैं लेकिन कई बर पाप क्या होता है पैकेटों में कई बर पापड जो है वो टूट जाते है आप सभी के साथ ह दो होगा मेरे साथ भी होता है पैकेट में बनना पापड़ का कुछ चूरा निकलता है देखिए इस तरीके से चूरे वे पापड़ों किस तरीके से यूज़ कर सकते हैं बहुत ही आसान सी टीपे और आप लोगों की बहुत ही काम आने वाली है चलिए मैं बताती हूं आपको क जो पाउडर है वो बनके तयार है अब इस पापड के चूरे को आप यूज कैसे करेंगे आपको सुबर सुबर नाष्टा बनाने में कई बर टाइम नहीं होता जैसे को जल्दी में बनाना है और जिससे आपका पेट भी भड़ जाए इस पापड के चूरे से आप स्टाफ्ट पराठा बना के तयार कर सकते हैं जैसे नॉर्मल आप स्टाफ्ट पराठा बनाते हैं आप उसमें इस पापड की फिलिंग को भर दीजिए और जैसे नॉर्मली पराठा बनाते हैं अपको जीरा आलू खाने का मने का मन जाएhte suli आपका उलो है, गर बनामैन का जीरह जीरें, आलू टाव में आपकी नपने हैए पापड़ में चोकाय closure त Naruto को म मेंने सब्सक्रों को से जीरा आलू भणे का में ऐसना की जाएए बहुत ही quick dish बनती है, बहुत ही अच्छी बनती है, आप इस पापड के जो पिसावा powder है ना पापड का आप इसको एक tight box में करके फ्रिज में रख दीजिए, तो ये काफी time तक चलता है, खराब नहीं होता, सीलता भी नहीं है फ्रिज में और इसकी shelf life भी काफी बढ़ जाती है तो जब भी आगे से आपके घर में पापड टूटे, आपको मिले या सील गए हो पापड इस तरीके से आप उनका powder बना के और फ्रिज में रख दीजिए, चाहे आप उसके जीरा आलू बनाएए, किसी भी आप कोई भी सूखी सबजी बना रहे हैं, आप उसमे भी इसको एक बचाने के लिए हमें क्या करना है, बहुत ही सिंपल सा तरीका है, आप पापड को जैसे मैंने प्रिविस वीडियो में मैंने बताया था कि खूले वे पैकेट को हम किस तरीके से सील कर सकते हैं, जितने पापड आपको चाहिए या तो आप उतने निकाली और उनको इस तरीक पापड को डालिए और इसको फ्रिज में स्टोर कर दीजिए महीनों तक आपका पापड सेफ रहेगा और सीलेगा भी नहीं, बढ़ते हैं नेक्स टिप की तरफ, नेक्स टिप है मेरी चम्मचों को लेकर जी हां, बहुत कॉमन सी टिप है जिस गर में चोटे बच्ची होंग या तो गिर जाता है, ठीक है तो ये प्रॉब्लम बहुत ही कॉमन सी है, उसको इसी तरीके से सॉल्फ कर सकते हैं, देखिए इस तरह के डिस्पोजिबल चम्मचना मार्केट में बहुत ही एजिली अविलेबल होते हैं, तो जब भी आपको बच्चों को लंच देना हो आप इस तरह के डिस्पोजिबल चम्मच बच्चों को दे सकते हैं, इस तरह से आपके स्टील के चम्मच घर में जो डे बाई डे कम होने लग जाते हैं, जब बच्चे स्कूल जाते हैं तो ये प्रॉब्लम आपकी स्वाल हो जाएगी, बहुत ही सिंपल सा टिप है, लेकिन इस तरह की टिप्स और ट्रिक्स के लिए वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिएगा, बाई बाई